केंद्रीय राज्य मंत्री हर्ष मल्होत्रा हमारे साथ हैं बात करने के लिए। हर्ष जी, दिल्ली को नया मुख्यमंत्री मिल गया है, आतिशी आज कुछ देर में शपथ लेने वाली हैं।
मैं उनको बहुत शुभकामनाएं देता हूं और उनसे ये निवेदन भी करता हूं आपके माध्यम से कि पिछले दस वर्षों में दिल्ली की जो जनता त्रस्त है, शायद इनके मुख्यमंत्री बनने के बाद जो दो तीन महीने इस सरकार के बचे हैं चुनाव से पहले, ये दिल्ली की जनता के लिए कुछ करेंगे।
आप शुभकामनाएं दे रहे हैं, लेकिन आतिशी तो कह रही हैं कि मुझे शुभकामनाएं और बधाई नहीं चाहिए। ये दुख का क्षण है कि एक ईमानदार नेता, जनता का प्रिय नेता अरविंद केजरीवाल, उसको इस्तीफा देना पड़ रहा है।
उनकी प्रॉब्लम ही यही है कि वो वास्तविकता नहीं समझते हैं। ये लोग, आम आदमी पार्टी वाले लोग। एक नेता ने भ्रष्टाचार किया मुख्यमंत्री रहते हुए, दिल्ली दिल्ली राज्य का अब तक का सबसे बड़ा घोटाला, उसमें उनका नाम है, उनके उप मुख्यमंत्री का नाम है, स्वयं मुख्यमंत्री का नाम है। और एक घोटाला नहीं है, जल बोर्ड का घोटाला है, डीटीसी बसेस को लेकर के घोटाला है, स्कूल के क्लासरूम्स का घोटाला है, बहुत से घोटाले हैं। तो बाकी सब परतें धीरे धीरे खुलेंगी। अब जो आदमी जो कर्म करेगा वो भुगतने पड़ेंगे।
तीन महीने का ही वक्त मिलेगा, ज्यादा वक्त मिलेगा नहीं आतिशी को। क्या लगता है कि अरविंद केजरीवाल से कुछ अलग साबित हो पाएंगे आतिशी?
ये तो आतिशी बताएंगी।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.